हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे हैं daily 25 idiom and phrases और आज का जो हमारा पहला idiom है वो है to be in abeyance. To be in abeyance का मतलब होता है इन सस्पेंस, मतलब संदेह में होना, उसको हम बोलते हैं to be in abeyance. Next idiom है नेक्स्ट idiom है हमारा to take people by storm. इसका मतलब होता है टू कैप्टिव देम अनएक्सपेक्टेडली, मतलब अचानक किसी भी चीज़ को कब्जे में ले लेना। किसी भी चीज़ को कब्जे में ले लेना उसको हम बोलते हैं to take people by storm, मतलब टू कैप्टिव देम, किसी को भी पकड़ लेना, किसी को भी कब्जे में ले लेना अनएक्सपेक्टेडली, मतलब अचानक, उसको हम बोलते हैं to take people by storm. Next idiom है to catch somebody on the hop. इसका मतलब होता है to catch somebody off guard, मतलब किसी को तब पकड़ना जब वह असावधान हो या फिर उसे आशा न हो कि उसको पकड़ा जाना है, उसको हम बोलते हैं to catch somebody on the hop. To catch somebody on the hop का मतलब होता है to catch somebody off guard, मतलब किसी को तब पकड़ना जब उसको आशा न हो, और मतलब उसको आशा है ही नहीं कि उसको कोई पकड़ेगा और आपने किसी को जाके पकड़ लिया, उसको बोलते हैं to catch somebody on the hop. Next idiom है to spill the beans. To spill the beans का मतलब होता है to reveal secret information. Secret information को रिवील करना, रिवील करना मतलब सबके सामने लाना, उजागर करना, उसको हम बोलते हैं टू स्पिल द बीन्स, मतलब गुप्त जानकारी दे देना, सीक्रेट इन्फॉर्मेशन सबके सामने लेके आना, उजागर कर देना, उसको हम बोलते हैं to spill the beans. Next idiom है to bring one's egg to bring one's eggs to a bad market. इसका मतलब होता है to fail in one's plans because one goes to the wrong people for help. तो to bring one's eggs to a bad market, इसका मतलब होता है कि गलत लोगों के पास जाने से जो आपकी योजना है वो असफल हो जाएगी, उसको बोलते हैं to bring one's eggs to a bad market. अब इस idiom को याद कैसे रखेंगे? जैसे मान लीजिए कि किसी ने एग खरीदा, किसी ने एग खरीदा और वो गया किसी मार्केट में बेचने। अब वो किसी मार्केट में बेचने गया तो वो मार्केट कैसा था? बैड था। मतलब वो जो मार्केट था वो बहुत ही बेकार मार्केट था। और वो ये सोच के गया कि मैं इस एग को उस मार्केट में बेचूँगा तो मुझे बहुत अच्छा खासा पैसा मिलेगा। लेकिन उसको ये नहीं पता था कि वो जो मार्केट है वो बहुत ही बैड है, मतलब बहुत ही बेकार है और वहाँ के लोग भी बेकार हैं। और क्या हुआ कि वो अपना एग लेके गया उस मार्केट में बेचने। उसने ये सोचा था कि मैं उसको ज़्यादा पैसे में बेचूँगा, लेकिन वहाँ के लोग इतने बेकार थे कि वो कम पैसे में ही उसको बेच के चला आया। तो to bring to bring one's eggs to a bad market, इसका मतलब हो जाएगा to fail in one's plans, मतलब वो अपने प्लान में क्या हो गया, फेल हो गया, because one goes to wrong person for help, क्योंकि वो गलत लोगों के पास गया, गलत लोगों के पास गया, इसलिए उसका जो प्लान था वो क्या हो गया, असफल हो गया, उसकी योजना जो थी वो असफल हो गई। तो to bring one's eggs to a bad market का मतलब हो जाएगा कि गलत लोगों के पास जाने से जो हमने अपनी योजना बनाई है वो असफल हो जाएगी। नेक्स्ट idiom है टू गेट कोल्ड फीट। इसका मतलब होता है टू बी अफ्रेड, मतलब भयभीत होना, उसको हम बोलते हैं टू गेट कोल्ड फीट। अब इस idiom को हम कैसे याद रख-, याद रखेंगे? टू गेट कोल्ड फीट, जैसे कोई भी मतलब कोई भी अगर डरता है, किसी को भी अगर डर लग रहा है, कोई भी डर जाता है, तो उसका जो मतलब फीट होता है, उसके जो पैर होते हैं, जो फीट होते हैं, वो क्या होते हैं, वो मतलब कोल्ड हो जाते हैं, वो ठंडे पड़ जाते हैं। मतलब कोई भी अगर डरता है तो उसके हाथ और पैर एकदम ठंडे पड़ जाते हैं। तो टू गेट कोल्ड फीट का मतलब हो जाएगा टू बी अफ्रेड, मतलब भयभीत हो जाना। इस idiom को हम ऐसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट idiom है to take a leap. To take a leap in the dark, इसका मतलब होता है to do a hazardous thing without any idea of the result, मतलब बिना परिणाम की चिंता किए खतरनाक काम करना, उसको हम बोलते हैं to take a leap in the dark. To take a leap in the dark. तो इस idiom को समझ के ही, इस idiom को पढ़ के ही हमें समझ में आ जा रहा है इसके मीनिंग, इसके मीनिंग हमें इस idiom को पढ़ के ही समझ में आ जा रहा है। यहाँ पे लिखा हुआ है to take a leap in the dark, मतलब क्या है कि आप कोई भी पर्सन है वो क्या कर रहा है कि अपनी लिप को, अपनी लिप को डार्क में लेके जा रहा है, मतलब वो अपनी लिप को क्या कर रहा है, डार्क में लेके जा रहा है, और वो बिना सोचे ही जा रहा है, बिना सोचे अपने लिप, लिप को डार्क में लेके जा रहा है।
वो ये सोच ही नहीं रहा है कि हो सकता हो मतलब अंधेरा है, डार्क है, कुछ भी उसके उसके लिप में काट सकता है। वो ये कुछ भी नहीं सोच रहा है, वो सिर्फ अपने लिप को उस डार्क में लेके जा रहा है। तो to take a lip in the dark मतलब अपने लिप को डार्क में लेके जाना, अंधेरे में लेके जाना, मतलब to do a hazardous, to do a hazardous thing without any idea of the result. मतलब वो बिना परिणाम की चिंता किए वो खतरनाक काम कर रहा है। अगर वो अपने लिप को डार्क में लेके जा रहा है तो उसके लिप में कुछ भी काट सकता है। तो वो क्या कर रहा है, हैजार्डस थिंग कर रहा है या फिर डेंजरस वर्क कर रहा है। नेक्स्ट idiom है to give the bird. To give the bird का मतलब होता है टू सेंड अवे, मतलब दूर भेजना। तो पुराने ज़माने में क्या होता था कि पोस्ट ऑफिस वगैरह ये सब तो कुछ होता नहीं था, तो जो कबूतर होते थे वही लेटर भेजने का काम करते थे। तो कबूतर भी क्या है, एक टाइप का बर्ड ही है। तो टू गिव द बर्ड मतलब बर्ड को दिया गया लेटर, बर्ड को लेटर दिया गया और उसको टू सेंड अवे, दूर भेज दिया गया। तो टू गिव द बर्ड मतलब बर्ड को लेटर दिया गया और टू सेंड अवे इस, और उसको दूर भेज दिया गया। इस idiom को हम ऐसे याद रख सकते हैं, to give the bird to send away, दूर भेजना। नेक्स्ट idiom है to turn, to turn up one's nose at a thing. To turn up one's nose at a thing, इसका मतलब होता है to treat it with contemptuous dislike और डिसगस्ट, मतलब किसी को घृणा की दृष्टि से देखना, उसको हम बोलते हैं to turn up one's nose at a thing. यहाँ पे जो लिखा हुआ वर्ड कंटेम्पचुअस है, ये एडजेक्टिव है। क्यों? क्योंकि इसके, इस वर्ड के लास्ट में ओ यू एस लगा है। कोई भी वर्ड जिसके लास्ट में ओ यू एस लगा रहता है वो एडजेक्टिव होता है। और इस वर्ड का मतलब जो नाउन होता है वो कंटेम्प्ट होता है। Contempt, C O N T E M P T, contempt. ये जो कंटेम्प्ट होता है ये नाउन होता है। इसका मतलब होता है घृणा, अपमान, तिरस्कार, मनहा, मानहानि, इसी सबको बोलते हैं कंटेम्प्ट। और कंटेम्प्ट का जो एडजेक्टिव होता है वो होता है कंटेम्पचुअस। तो इस idiom को हम याद कैसे रखेंगे? To turn up one's nose at a thing. जैसे आपने क्या किया कि अपने नोज़ को, अपने नोज़ को उस थिंग पे टर्न किया जिस, जिस थिंग से आपको बहुत घृणा है। आपने अपने नोज़ को या फिर अपने फेस को, क्योंकि जब आप अपने फेस को टर्न करेंगे तो आपका नोज़ भी टर्न होगा, तो आपने अपने नोज़ को उस थिंग पे, उस चीज़ पे टर्न किया जिसके, जिससे आपको बहुत घृणा है। तो to turn up one's nose at a thing आपने उस चीज़ पे अपने फेस को टर्न किया जिससे आपको घृणा है, तो इसका मतलब हो जाएगा कि उस चीज़ को आप घृणा की दृष्टि से देख रहे हैं। क्यों उस चीज़ को आप घृणा की दृष्टि से देख रहे हैं? क्योंकि वो चीज़ आपको पसंद नहीं है। तो to turn up one's nose at a thing का मतलब हो जाएगा to treat it with contemptuous dislike और डिसगस्ट। नेक्स्ट idiom है to save one's face. To save one's face का मतलब होता है टू इवेड डिस्ग्रेस, मतलब बदनामी से बचना, उसको हम बोलते हैं टू सेव वंस फेस। यहाँ पे जो वर्ड इवेड है, इवेड का मतलब होता है बचना, इवेड का मतलब बचना होता है, और डिस्ग्रेस का मतलब होता है, डिस्ग्रेस का मतलब होता है अपमान, अपमान, बदनामी, उसको हम बोलते हैं डिस्ग्रेस। अब इस idiom को हम याद कैसे रखेंगे कि किसी ने भी अगर गलत काम किया है, अगर किसी ने भी गलत काम किया है तो वो बदनामी से बचना चाहता है, वो बदनामी से बचना चाहता है और वो अपने सेव, अपने फेस को सेव करना चाहता है, मतलब अपने फेस को बचाना चाहता है, अपने चेहरे को छुपाना चाहता है। क्यों? क्योंकि उसने कोई गलत काम किया है। तो टू सेव वंस फेस, कोई भी किसी ने भी गलत काम किया है और वो अपने फेस को छुपाना चाहता है, इसका मतलब है कि वो बदनामी से बचना चाहता है, टू अवॉइड डिस्ग्रेस, बदनामी से बचना। नेक्स्ट idiom है to split hair. To split hair का मतलब होता है to indulge in over refined arguments, मतलब व्यर्थ का तर्क वितर्क करना, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं बाल की खाल निकालना, उसको हम बोलते हैं स्प्लिट हेयर। स्प्लिट हेयर। तो टू स्प्लिट हेयर का मतलब क्या होता है? To indulge in over refined arguments. Over refined arguments मतलब कोई भी ओवर रिफाइंड आर्ग्यूमेंट्स में लिप्त है, इंडल्ज है, मतलब वो व्यर्थ का तर्क वितर्क कर रहा है, बाल की खाल निकाल रहा है, उसको हम बोलते हैं to split hair. Next idiom है to wash one's dirty linen in public. इसका मतलब होता है to discuss dirty and scandalous matters of personal, of personal nature in the presence of strangers. To wash one's dirty linen in public, इसका मतलब होता है घर, घरेलू जो झगड़े होते हैं उसको सबके सामने कहना। घरेलू जो झगड़े होते हैं, जो भी अंदरूनी बातें होती हैं घर की, उसको सबके सामने कहना, उसको बोलते हैं to wash one's dirty linen in public.
अब इस idiom को हम याद कैसे रखेंगे? वो ऐसे कि यहाँ पे एक वर्ड आया है लिनन। लिनन का मतलब होता है सन का कपड़ा। सन के कपड़े को हम बोलते हैं लिनन, जिससे तौलियाँ वगैरह बनाया जाता है, जिससे तौलियाँ बनाई जाती हैं सन के कपड़े से, उसको हम बोलते हैं लिनन। तो यहाँ पे ये जो लिनन है, यहाँ पे जो वर्ड लिनन है, ये घर की अंदरूनी बातें या फिर घरेलू झगड़े, उसका यहाँ पे ये प्रतीक है। लिनन का मतलब क्या है? घर की अंदरूनी बातें या फिर घरेलू झगड़े। तो to wash to wash one's dirty linen in public, मतलब डर्टी लिनन, जो भी डर्टी लिनन है, मतलब घर की जो भी बेकार बातें हैं वो पब्लिक में लाना, उसको पब्लिक में ही वॉश करना। इसको हम idiom को ऐसे या, याद रख सकते हैं कि dirty linen, one's dirty linen, one's dirty linen का मतलब क्या हो गया कि अपने घरेलू झगड़े को इन पब्लिक, पब्लिक में लाना, पब्लिक में कहना, पब्लिक में उसको वॉश करना। यहाँ पे लिखा हुआ है ना, to wash one's dirty linen in public, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि घरेलू झगड़ों को सबके सामने लाना। इस idiom को हम ऐसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है, यहाँ पे जो वर्ड लिखा हुआ है स्कैंडलस, स्कैंडलस ये भी एडजेक्टिव है। क्यों? क्योंकि इस वर्ड के लास्ट में ओ यू एस लगा है। कोई भी वर्ड जिसके लास्ट में ओ यू एस लगा रहता है वो एडजेक्टिव होता है। और यहाँ पे मैटर्स, यहाँ पे जो वर्ड मैटर्स है ये नाउन है। नाउन के पहले एडजेक्टिव का यूज़ हुआ है, तो नाउन के पहले दो एडजेक्टिव का यूज़ हुआ है, एक तो स्कैंडलस और एक डर्टी। नाउन के पहले हम एक या एक से ज़्यादा एडजेक्टिव का यूज़ कर सकते हैं। अब ये जो वर्ड स्कैंडलस है ये एडजेक्टिव है और इसका जो नाउन होता है वो स्कैंडल होता है। इसका जो नाउन होता है वो स्कैंडल होता है। और हमें वर्ड को पहचानने आना चाहिए कि कौन सा वर्ड नाउन है, कौन सा वर्ड एडजेक्टिव है। तो इसका जो नाउन होता है वो स्कैंडल होता है और ये जो स्कैंडलस है ये एडजेक्टिव है। स्कैंडल का मतलब होता है कलंक, बुराई, बदनामी, उसको हम बोलते हैं स्कैंडल। नेक्स्ट idiom है to throw dust in one's eye. इसका मतलब होता है टू डिसीव, धोखा देने को बोलते हैं। To throw dust in one's eyes, तो किसी के भी आईज में डस्ट फेंकना, थ्रो करना, मतलब उसकी आंख में धूल झोंकना, आंख में धूल झोंकना, धोखा देना, उसको हम बोलते हैं to throw dust in one's eyes. Next idiom है To be rolling in money. To be rolling in money का मतलब होता है वेरी मच, बहुत धनी। To be rolling in money इसका मतलब होता है वेरी मच, बहुत धनी। तो किसी के पास इतना धन है, इतना मनी है कि वो मनी को रोल करता है। जैसे जो नोट होती है उसको मोड़ा जाता है ना, मतलब उसको कोन की तरह मोड़ा जाता है। तो किसी के पास इतना मनी है कि वो उस मनी को मतलब रोल कर रहा है, उसको कोन की तरह मोड़ रहा, मोड़ता है वो। तो to be rolling in money इसका मतलब हो जाएगा वेरी मच, बहुत धनी। इस idiom को हम ऐसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट idiom है to get into hot waters. इसका मतलब होता है टू गेट इनटू ट्रबल, कठिनाई में पड़ना, उसको हम बोलते हैं to get into hot waters. और ये idiom हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था। नेक्स्ट idiom है to get into a scrape. इसका मतलब होता है to find oneself in an awkward predicament, मतलब स्वयं को असमंजस की स्थिति में पाना, स्वयं को खुद को असमंजस की स्थिति में डाल देना, उसको हम बोलते हैं to get into a scrape. तो यहाँ पे जो वर्ड प्रेडिकामेंट है इसका मतलब होता है सिचुएशन। तो ऑकवर्ड सिचुएशन, ऑकवर्ड सिचुएशन में खुद को डाल देना, मतलब बेकार की स्थिति में खुद को डाल देना। यहाँ पे जो वर्ड प्रेडिकामेंट है इसका मतलब होता है सिचुएशन, इसका मतलब सिचुएशन होता है। और अगर इस वर्ड की हम बात करें, यहाँ पे जो वर्ड लिखा हुआ है स्क्रैप, ये जो वर्ड लिखा हुआ है स्क्रैप, इसका मतलब होता है खिंचाव। अगर हम सिर्फ इस वर्ड की बात करेंगे तो इसका मतलब होता है खिंचाव या फिर खरोच। तो मतलब खुद को, खुद को to get into a scrape, खुद को मतलब खिंचाव वाली स्थिति में डाल देना, डिप्रेशन में डाल देना, असमंजस की स्थिति में डाल देना, उसको हम बोलते हैं to get into a scrape, मतलब to find oneself in an awkward predicament या फिर ऑकवर्ड सिचुएशन। नेक्स्ट idiom है to read between the lines. इसका मतलब होता है to grasp the hidden meaning, मतलब छिपे हुए अर्थ को समझना, उसको पहचानना, उसको हम बोलते हैं to read between the lines. यहाँ पे जो लिखा हुआ वर्ड ग्रेस्प है इसका मतलब होता है समझना, कॉम्प्रीहेंड करना। नेक्स्ट idiom है to be lost in the cloud. To be lost in the cloud का मतलब होता है टू बी परप्लेक्स्ड, मतलब व्यथित हो जाना। अब कोई भी क्लाउड में, कोई भी अगर क्लाउड में जाएगा, अगर कोई भी बादलों में जाएगा तो बादल इतने सारे होते हैं, इतने सारे क्लाउड होते हैं कि वो परप्लेक्स्ड हो जाएगा, कंफ्यूज हो जाएगा, व्यथित हो जाएगा।
इस idiom को हम ऐसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट idiom है to flog a dead horse. To flog a dead horse का मतलब होता है टू वेस्ट वंस एफर्ट्स, मतलब व्यर्थ का प्रयास करना, उसको हम बोलते हैं to flog a dead horse. To flog a dead horse का मतलब होता है टू वेस्ट वंस एफर्ट्स, मतलब अपने एफर्ट्स को वेस्ट करना, मतलब व्यर्थ का प्रयास करना। नेक्स्ट idiom है to pay one back in the same coin. यहाँ पे एस ए एम ई होगा, same. To pay one back in the same coin, इसका मतलब होता है टू रिटेलिएट, मतलब जैसे के साथ तैसा करना। यहाँ पे जो वर्ड रिटेलिएट है इसका मतलब होता है, इसके अगर हम सिनोनिम की बात करें तो रिटॉर्ट होता है, इसके सिनोनिम की बात करें तो रिटॉर्ट होता है और रिवेंज होता है, रिटॉर्ट, रिवेंज और होता है एवेंज, मतलब जैसे के तास जैसे के साथ तैसा करना, मतलब कि बदला लेना, बदला लेना, उसको हम बोलते हैं टू रिटेलिएट, और ये इसके सिनोनिम है। नेक्स्ट idiom है to draw a bead upon. To draw a bead upon का मतलब हो जाएगा टू टेक एम एट, इसका मतलब होता है लक्ष्य साधना, उसको हम बोलते हैं to draw a bead upon. Next idiom है to turn the tables. To turn the tables का मतलब होता है to change completely the position of disadvantage, उसको हम बोलते हैं टू टर्न द टेबल्स, मतलब विपरीत परिस्थिति को बदलकर अपने पक्ष में कर लेना। टू टर्न द टेबल मतलब टेबल जो है वो टर्न है, वो आपकी तरफ टेबल नहीं है, टेबल आपकी तरफ नहीं है, वो अपोजिट डायरेक्शन में है। तो आपने क्या किया कि उस टेबल को टर्न कर दिया, उस टेबल को टर्न कर दिया, मतलब आपने उसकी पोजीशन को ही चेंज कर दिया, उसकी पोजीशन को अपनी तरफ कर दिया। तो to change completely the position of disadvantage, मतलब उसकी जो पोजीशन थी उसको आपने चेंज कर दिया और उसको अपनी तरफ टर्न कर लिया, मतलब कि उसकी जो पोजीशन थी वो विपरीत थी, आपने उसको अपनी तरफ कर लिया, अपने पक्ष में कर लिया। तो विपरीत परिस्थिति को बदलकर अपने पक्ष में कर लेना, उसकी पोजीशन चेंज थी, आपने उसकी पोजीशन को अपनी तरफ कर लिया, मतलब उसकी परिस्थिति को बदलकर, उसकी स्थिति को बदलकर आपने उसको अपने पक्ष में कर लिया, उसको हम बोलते हैं टू टर्न द टेबल्स। इस idiom को हम ऐसे याद रख सकते हैं। या फिर अगर किसी की परिस्थिति बहुत बेकार है, किसी की परिस्थिति बहुत बेकार है और वो उस इंसान ने इतनी मेहनत की कि उसने अपनी परिस्थिति को ही चेंज कर दिया, उसने अपनी परिस्थिति को चेंज कर दिया और उसको अपने पक्ष में कर लिया, उसको भी हम बोल सकते हैं to turn the tables. Next idiom है to keep the ball rolling. To keep the ball rolling का मतलब होता है to keep the conversation going, मतलब वार्तालाप को जारी रखना। अगर बॉल रोल कर रहा है, किसी ने क्या किया कि बॉल को पकड़ा और रोल कर दिया, मतलब घुमा दिया, इसका मतलब यह है कि to keep the conversation going मतलब वार्तालाप अभी जारी है, जब तक वो बॉल घूमता रहेगा तब तक लोग बात मतलब कर रहे हैं। इस idiom को हम ऐसे याद रख सकते हैं, to keep the ball rolling मतलब बॉल को पकड़ा और रोल कर दिया, घुमा दिया, तो मतलब वार्तालाप जारी है, to keep the conversation going. Next idiom है to worship the rising sun. To worship the rising sun इसका मतलब होता है to honour a man who is coming into office, मतलब अपने बॉस की जी हुजूरी करना, या फिर हम बोल सकते हैं कि चढ़ते सूरज को सलाम करना। अब इस idiom को हम याद कैसे रखेंगे? To to worship the rising sun, rising sun हम बोलते हैं ना, the sun rises in the east, तो सन राइज हुआ मतलब सन ईस्ट में उगा। सन जब ईस्ट में उगता है तो लोग क्या करते हैं कि सुबह सुबह नहा धो के उसकी पूजा करते हैं, सुबह सुबह नहा धो के वर्शिप करते हैं, उसकी पूजा करते हैं सन की। तो और मतलब हो मतलब यही हो गया ना कि चढ़ते सूरज को सलाम करना। तो to worship the rising sun मतलब सनराइज हुआ और लोग उसकी सुबह सुबह उठ के पूजा करते हैं। ऐसे ही अगर बॉस बॉस अगर ऑफिस में आया, बॉस कहीं दूर रहता है और अगर वो अपने ऑफिस में आया तो जाहिर सी बात है लोग उसकी जी हुजूरी करेंगे, उसको उसका ऑनर करेंगे, उसका सम्मान करेंगे। तो एक तरीके से यही हो गया ना कि सन सन जो है वो राइज हुआ, मतलब बॉस ऑफिस में आया, तो अगर बॉस ऑफिस में आया तो लोग उसकी एक तरीके से वर्शिप ही करेंगे, उसके जी हुजूरी करेंगे। तो टू ओनर अ पर्सन या फिर a man who is coming into office, उसी को हम बोलते हैं to worship the rising sun. मतलब होता है to honour a man who is coming into office, अपने बॉस के जी हुजूरी करना। नेक्स्ट idiom है टू डिसएब्यूज वंस माइंड। इसका मतलब होता है टू रिमूव अ मिसएप्रीहेंशन, मतलब गलतफहमी को दूर करना, उसको हम बोलते हैं टू डिसएब्यूज वंस माइंड।
अब हम इस idiom को याद कैसे रखेंगे? जैसे एब्यूज़ का मतलब होता है गाली देना, एब्यूज़ का मतलब होता है गाली देना, मतलब जो भी दिमाग में कचड़ा भरा है उसको हम बोलते हैं एब्यूज़। अब आपने क्या किया कि आपने अपने वंस माइंड, आप, आपने अपने माइंड को डिसएब्यूज़ कर दिया, आपने अपने माइंड को डिसएब्यूज़ कर दिया, मतलब आपके दिमाग में जो भी कचड़ा भरा था उसको आपने निकाल दिया बाहर। वंस माइंड, आपके दिमाग में जो भी कचड़ा भरा था, जो भी एब्यूसेस भरे थे, उसको आपने बाहर कर दिया, मतलब डिसएब्यूज़ कर दिया। तो टू डिसएब्यूज़ वंस माइंड मतलब जो भी आपके दिमाग में गलत फहमी थी आपने उसको दूर कर दी। तो टू डिसएब्यूज़ वंस माइंड का मतलब हो जाएगा टू रिमूव अ मिसएप्रीहेंशन, मतलब गलत फहमी को दूर करना। इस idiom को हम ऐसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट idiom है to blaze a trail. To blaze a trail, इसका मतलब होता है, इस idiom का मतलब ये भी होता है टू ब्लेज अ ट्रेल या फिर to blaze trail. To blaze a trail का मतलब होता है to initiate work in a movement, मतलब आंदोलन शुरू करना, आंदोलन की शुरुआत करना। कोई भी आंदोलन है अगर उसकी शुरुआत की जा रही है तो उसको हम बोलते हैं टू ब्लेज अ ट्रेल, मतलब to initiate work in a movement, आंदोलन की शुरुआत करना। फ्रेंड, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।